हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं। हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं। मोहब्बत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं। जो दुनिया में सुनाई दे उसे कहते हैं खामोशी, जो आँखों में दिखाई दे उसे तूफान कहते हैं। जो ये दीवार का सुराग है साहब, जो ये दीवार का सुराग है, चाइना, अमेरिका, पाकिस्तान साजिशों का हिस्सा है, मगर हम इसे अपने घर का रोशनदान कहते हैं, अपने घर का रोशनदान कहते हैं। परम सम्मानीय अतिथिगण, सभा में उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्ति, मैं TIYA BISHT देश प्रेम और राष्ट्र निर्माण के उपलक्ष्य पर कुछ विचार आप सभी के साथ साझा करना चाहूँगी। आज़ादी, आज़ादी का असली मतलब वही समझ सकता है जिसने कभी गुलामी की हो। हम सौभाग्यशाली हैं, हमने स्वतंत्र भारत में जन्म लिया। यूँ तो आज़ादी के लौ अठारह सौ सत्तावन में ही जल चुकी थी, जो वर्षाल बनकर उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारे देश को आज़ाद कराई। प्राचीन, मध्यकालीन और वर्तमान भारत के उदाहरणों से स्पष्ट करना चाहूँगी कि जब हम फिरंगियों के फेरे में फंस गए थे तो रंग दे बसंती चोला की एक आवाज़ पर टोलों के टोले उमड़ाते थे और वंदे मातरम के नारों से खून में आने वाला पाँच पाँच डिग्री का तूफान अंग्रेजी शासकों की जड़ों में तूफान ला देता था। लोग मर जाते थे, मिट जाते थे, फांसी चढ़ जाते थे, तो वो भी अपनी देशभक्ति साबित कर रहे होते थे, क्योंकि ये उस वक्त की दौर की देशभक्ति की कसौटी थी। उसके बाद बासठ, पैंसठ और इकहत्तर के युद्धों में अपना सुहाग गंवा देने वाली औरतें, जिनके मांग का सिंदूर उजड़ गया, बच्चों के सर से बाप का साया उठ गया, बाप की कमाई गई, भाई की पढ़ाई गई, ऐसा एक विस्फोट हुआ पता ही चला नहीं, पूरे जिस्म की ही कहीं बोटियां चली गई वाले हालात पैदा हो जाने के बावजूद भी एक माँ अपने बेटे को सरहद पर दुश्मनों की धज्जियां उड़ाने के लिए भेज देती थी और ये पत्र लिखाकर भेजा करती थी कि माँ ने खत लिखा है बड़े ही चाव से, पुत्र मेरे ना घबराना, एक इंच भी पीछे ना हटना, चाहे इंच इंच कट जाना, चाहे इंच इंच कट जाना। इस तरह पूरा परिवार अपनी देशभक्ति साबित कर रहा होता था। लेकिन तब देश बलिदान मांगता था, तब देश लड़ जाने को कहता था, तब देश मर जाने को, मिट जाने को, फांसी चढ़ जाने को कहता था। किंतु आज, आज देश लड़ जाने को नहीं कहता, आज देश मर जाने को, मिट जाने को, फांसी चढ़ जाने को नहीं कहता। किंतु अगर कोई व्यक्ति अपना काम पूरी लगन, पूरी ईमानदारी और पूरी मेहनत से करे ना, तो वही सबसे बड़ा देशभक्त है। और मैं नहीं मानती कि व्हाट्सएप और फेसबुक की डीपी को तीन रंग में रंग देना ही देशभक्ति है। और अगर आप कहेंगे कि साल में दो बार हाथ में तिरंगा ले लेना देशभक्ति है, तो मैं पूछना चाहूँगी कि फुटपाथ में रहने वाला वो बच्चा ट्रैफिक की छाँव में नंगे पाँव में जब तिरंगा बेच रहा होता है, तो उसे क्या आप उसकी देशभक्ति कहेंगे?
ये उसकी देशभक्ति नहीं, उसके पेट की भूख की शक्ति है जो उसे ऐसा करने पर मजबूर करती है। क्योंकि न मस्जिद को जानते हैं, न शिवालों को जानते हैं, न मस्जिद को जानते हैं, न शिवालों को जानते हैं। जो पेट के भूखे होते हैं ना, वो सिर्फ भोजन के निवालों को जानते हैं, वो सिर्फ भोजन के निवालों को जानते हैं। अपने परिवार, अपने समाज और अपने राष्ट्र के लिए समर्पण का भाव है देशभक्ति, और हर देशद्रोही के जीवन में आने वाला तूफान है हमारी सच्ची देशभक्ति, ताकि हर देशद्रोही ये समझ सके कि अगर तू परिंदा है तो ये आसमान तेरा है, अगर तू दरिंदा है तो ये शमशान तेरा है, भाईचारे से रहना है तो रह इस ज़मीन पर, वरना ये कब्र भी तेरी है और कब्रिस्तान भी तेरा है, और कब्रिस्तान भी तेरा है। लेकिन एक देशद्रोही से ज़्यादा देशभक्ति तब आहत होती है जब एक बेटा अपने बूढ़े माँ बाप को वृद्धाश्रम की चौखट पर छोड़ आता है। करा उठती है ऐसी देशभक्ति जब मुसीबत में फंसे लोगों की जान बचाने से ज़्यादा हम सेल्फी लेकर अपने लाइक्स बढ़ाने में लगे रहते हैं। और आज के इस दौर में वो युवा जिसके ऊपर जिम्मेदारी थी अपने राष्ट्र, अपने देश की आशाओं को बांधे रखने की, वही युवा चार बाय चार इंच की छोटी सी स्क्रीन पर अपनी कोमल अंगुलियों से अपनी भावनाओं की इमोजी भेज रहा है। चार बोतल वोट का काम मेरा रोज करने भारत का भविष्य तबाह करके रख दिया है। हम ना एक ऐसे समाज में जीते हैं जहाँ लड़कों से बात करता देख जो भाई हड़काते हैं, वही भाई अपनी गर्लफ्रेंड के किस्से घर में हंस हंस कर सुनाते हैं। और मैं बता दूं, महिला सुरक्षा के मामले में हम आज भी चौथे नंबर पर आते हैं, क्योंकि हम ऐसे समाज में जीते हैं जहाँ पत्थर की मूरत को लगते हैं छप्पन भोग और भूखे नंगे तड़पते सो जाते हैं लोग, भूखे नंगे तड़पते सो जाते हैं लोग। मजदूर को मजदूर समझिए, मजबूर नहीं। गरीब को काम दीजिए, दान नहीं। और अगर दान देने के इतने ही इच्छुक हैं तो जीते जी रक्तदान दीजिए और मरते और मरने के बाद किसी मरते हुए को जीवन दान दीजिए। यही सच्ची देशभक्ति और यही सच्चा राष्ट्र प्रेम है। न सरकार मेरी है, न रब मेरा है, न सरकार मेरी है, न रब मेरा है, और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है। बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और ये भारत मेरा है। लेकिन एक वैचारिक बीमारी भी मुझे हमारे समाज में नज़र आती है। कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र हैं, जहाँ हिंदू पैदा होते हैं, मुसलमान, सिख और ईसाई भी पैदा होते हैं, पर बदकिस्मती है अब इंसान पैदा नहीं होते। और ना हिंदू की ज़रूरत है, ना मुसलमान की ज़रूरत है, ना हिंदू की ज़रूरत है, ना मुसलमान की ज़रूरत है। राष्ट्र निर्माण के लिए केवल एक अच्छे इंसान की ज़रूरत है, केवल एक अच्छे इंसान की ज़रूरत है। ज़रा सोच कर देखिए, वो पेड़ पौधे और शाखाएं भी परेशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसलमान हो जाएं।
और जब तक इस देश का युवा मंदिरों में जा जाकर नारियल फोड़ फोड़ कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा, तब तक हमारा राष्ट्र निर्माण संभव नहीं होगा। हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता को दुनिया ने शीश निभाया है, तो क्यों आस्था के नाम पर हमने अंधविश्वास फैलाया है? लेकिन हमारा राष्ट्र निर्माण तब संभव होगा जब इस देश में औरतों की पूजा नहीं इज्जत की जाएगी, जब सड़क में चलने वाला हर एक व्यक्ति स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत को दिल से अपनाएगा। बड़ी बड़ी बातें नहीं, छोटी छोटी कोशिशें करनी होगी, क्योंकि ठोकरें हमें पहाड़ से नहीं पत्थरों से लगा करती हैं। I being an Indian, I being an student, I being a symbol daughter of this motherland and feeling proud to be an Indian, मैं सल्यूट करना चाहूँगी सरहद पर दिन रात हमारी रक्षा के लिए खड़े हर उस एक जवान को, हमारी देश की पुलिस, प्रशासन और किसान को, और हर उस एक व्यक्ति को जो अपना काम पूरी लगन, पूरी ईमानदारी और पूरी मेहनत से करते हैं, जिनके बिना राष्ट्र निर्माण की कल्पना करना भी असंभव सा लगता है। और आज इस मंच पर मैं भारत की बेटी पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहती हूँ कि हमारी देश की जिम्मेदारी नहीं है हमें आगे ले जाने की, बल्कि हमारी जिम्मेदारी है अपने देश, अपने राष्ट्र और वतन, अपने वतन को आगे ले जाने की। अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, हमारा हिंदुस्तान महान था, महान है, महान रहेगा। हमारा हिंदुस्तान महान था, महान है, महान रहेगा। होगा हौसला सबके दिलों में बुलंद, तो एक दिन पाकिस्तान भी जय हिंद कहेगा। पाकिस्तान ही क्यों, सारा जहान जय हिंद कहेगा, सारा जहान जय हिंद कहेगा। क्योंकि सारे जहां से अच्छा ये हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा ये हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलिस्तान हमारा, ये गुलिस्तान हमारा। जय हिंद, वंदे मातरम।